तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे Astium -D3 tablet के बारे में। अब इस टैबलेट के क्या फ़ायदे हैं, इस मेडिसिन को कैसे लेना है, क्या साइड इफेक्ट है, सारी जानकारी दूंगा। तो वीडियो जो है शुरू से लेकर आखिरी तक पूरा देखिएगा। तो भाई Astium -D3 tablet के प्राइस के बारे में बात करें तो वन नाइन्टी फोर रुपीज़ में ये आपको दस टैबलेट मिलती हैं। तो प्राइस समय के अनुसार बढ़ता रहता है। तो जो आज का प्राइस है वो दर मैंने आपको बताया है। अब खरीदना कहाँ से है तो कोई भी लोकल एलोपैथी मेडिकल स्टोर से ट्राई कर सकते हो, या फिर अगर ये आपको वहाँ से नहीं मिलती है तो ऑनलाइन गूगल पर सर्च करके देख सकते हो। बहुत सारी फार्मेसी वेबसाइट इसको डिस्काउंट के साथ सेल करती हैं। और ये जो है Asterism Pharma वालों की है। अब देखिए इसमें है क्या, मतलब इसके इंग्रेडिएंट क्या है, कंपोजिशन क्या है। तो देखिए दोस्तों इसमें कैल्शियम मिलेगा फाइव हंड्रेड एम जी में, विटामिन डी थ्री मिलेगा फोर हंड्रेड इंटरनेशनल यूनिट में। विटामिन डी थ्री को आप कोलेकैल्सिफेरॉल भी बोलते हो। तो इन दोनों के द्वारा ये जो है मेडिसिन बनाई गई है। अब देखिए हम बात कर लेते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। तो देखिए ये जैसे कि कैल्शियम वाली मेडिसिन है, जैसे कि आपको पहले ही बता दिया इसमें कोरल कैल्शियम और विटामिन डी थ्री है। तो इन दोनों के ही फ़ायदे इसमें मिलते हैं। जैसे कि ये सबसे पहले तो हड्डियों को मजबूत करती है। हालांकि इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, मैं आगे बताऊंगा। तो देखिए हड्डियों को मजबूत करेगी, हड्डियाँ कमज़ोर हो गई हैं उसमें आप इसको ले सकते हो। कैल्शियम के absorption को बढ़ाती है। अब देखिए इधर होता क्या है कि जो भी आपको डाइट से कैल्शियम मिलता है, जो भी आप खाना खाते हैं डाइट से जो आपको कैल्शियम मिलता है, लेकिन होता क्या है कि वो एब्जॉर्ब नहीं होता है। आपकी जो इंटेस्टाइन होती है, जो आंत होती है, उसमें एब्जॉर्ब नहीं होता है। अब कैल्शियम अगर एब्जॉर्ब नहीं होगा तो भाई आपकी बॉडी को उसका जो है कोई भी फ़ायदा नहीं मिलेगा। तो कैल्शियम की जो absorption पावर है उसको ये बढ़ा देती है। कैल्शियम मैग्नीशियम का जो फॉस्फोरस जो कि एब्जॉर्ब होना चाहिए वो अच्छी तरीके से फिर होता है। तो इसके अलावा देखिए हड्डियों की कोई बीमारी है, अर्थराइटिस है, गठिया की बीमारी, उसमें ले सकते हैं। ऑस्टियोपोरोसिस है, ऑस्टियोमलेशिया, उसमें ले सकते हैं, जिसमें कि हड्डियों की डेंसिटी कम हो जाती है, हड्डियाँ सॉफ्ट हो जाती हैं, जिससे कि हड्डियों के टूटने का या फ्रैक्चर होने का खतरा बना रहता है। और आपने देखा भी होगा कि कई बार कई लोग गिर ज़रा से गिर भी जाते हैं तो उनकी हड्डी हड्डियाँ जो है टूट जाती हैं। तो वो क्यों होता है? क्योंकि भाई कैल्शियम और विटामिन डी थ्री की कमी है, हड्डियाँ कमज़ोर हैं, इसलिए जो है ये जो है सही मात्रा में आपका calcium vitamin D three body में होना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा ये मेडिसिन क्या करती है कि रिकेट्स नाम की बीमारी से बचाती है, मसल्स को भी मजबूत करती है, हड्डियों का दर्द है, मसल्स का दर्द है, उसमें फ़ायदा करेगी। कई बार जो है कैल्शियम विटामिन डी थ्री कमी हो जाए तो हड्डियों में दर्द रहता है, मसल्स में दर्द जो है रहता है, और हमको ये समझ में नहीं आता है कि भाई ये दर्द क्यों हो रहा है। इसके अलावा देखिए जिनकी किडनी ख़राब होती है, जिनको डायलिसिस वगैरह होता है, तो होता क्या है कि उनको भी कैल्शियम में कमी हो जाती है, तो उनको भी इस टाइप से जो है डॉक्टर मेडिसिन देते हैं। अब कई बार क्या होता है कि अगर आपको कैल्शियम विटामिन डी थ्री की कमी हो जाए ना तो आप थके थके रहेंगे, कमज़ोरी जैसा महसूस करेंगे कि भाई आप कमज़ोर हैं, आप बहुत ही जल्दी थक जाते हैं, स्टेमिना कम है, ऐसा भी आपको लग सकता है। यहाँ तक कि बाल भी झड़ सकते हैं आपके। तो इस चीज़ का आपको ख्याल रखना है कि भाई कैल्शियम विटामिन डी थ्री की मात्रा हमारी बॉडी में सही होना चाहिए। इसके अलावा भाई थायराइड फंक्शन को भी बेहतर करती है ये मेडिसिन।
अब तो ये तो भाई रहे इसके जो हड्डियों के मेन फ़ायदे हैं, लेकिन देखिए इसको जैसे कि प्रेगनेंसी वगैरह में भी चलाई जाती है, क्योंकि प्रेगनेंसी में आपने देखा है कि इस टाइप से डॉक्टर मेडिसिन देते हैं, क्योंकि बहुत ही जो है ज़रूरी इस टाइप से कैल्शियम विटामिन डी थ्री जो है बच्चे के ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए होता है। इसके अलावा एक चीज़ और है, मीनोपॉज के बाद इस टाइप से मेडिसिन दी जाती है। जिन लेडीज़ को मीनोपॉज हो जाता है तो उनको जो है विटामिन डी थ्री कैल्शियम की कमी काफ़ी होने लगती है। और ओल्ड एज में भी दी जाती है, जैसे कि उम्र जिनकी ज़्यादा हो रही है, जो बुज़ुर्ग इंसान है उनमें भी आपने देखा है कि इस टाइप से काफ़ी कमी हो जाती है, उनकी हड्डियाँ जो है जल्दी टूट जाती हैं, टूटने का खतरा बना रहता है। तो भाई ये हैं इसके मेन फ़ायदे। अब बात करते हैं डोज़ के बारे में। तो देखिए दोस्तों, ये है एक चूसने वाली मेडिसिन। तो एक दिन में जो है एक जो है टैबलेट आपको चूसनी रहती है, और अगर आपको कुछ प्रॉब्लम है भाई चूसने में तो पानी के साथ भी ले लेंगे तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपको प्रॉब्लम ज़्यादा है तो फिर इसको एक दिन में दो बार लेना होता है। इसको कभी भी ले सकते हो, खाना खाने के बाद लो, पहले लो, लेकिन खाना खाने के बाद लें तो बेहतर रहेगा। अब देखिए इधर बात करें कौन-कौन ले सकते हैं, तो सभी ले सकते हैं, मेल फीमेल सभी ले सकते हैं। प्रेगनेंसी में भी लेडीज़ ले सकती हैं, जो माँ अपने बच्चे को दूध पिलाती है वो भी ले सकती हैं। और बच्चों के बारे में बात करें तो बच्चा बड़ा है, अगर बारह साल से बड़ा है तो वो भी इसको ले सकता है। बारह साल या दस साल के बच्चे भी इसको ले सकते हैं। आ, लेकिन फिर भी डॉक्टर से सलाह कर लें तो बेहतर रहेगा बच्चों के लिए, और छोटे बच्चों के लिए तो अलग से सिरप आता है। अब साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो साइड इफेक्ट में पेट खराब हो सकता है, शरीर में ईचिंग, रैशेस, नोजिया टाइप आपको लग, लग सकता है, इस टाइप से हो सकता है। अगर आपको मेडिसिन सूट नहीं करेगी तब की बात है, बाकी कोई बड़ा इसका साइड इफेक्ट नहीं है। अब इधर देखिए कब तक लेना है तो ये डिपेंड करेगा आपकी बीमारी पर, आपकी प्रॉब्लम पर। तो इसको जो है आप एक से तीन महीने तक लेकर देख सकते हैं, वो डिपेंड करेगा आपकी बीमारी प्रॉब्लम पर। और रिजल्ट के बारे में बात करें तो एक महीना कम से कम लेकर देखिए, एक महीने में आपको ज़रूर इसका बहुत अच्छा फ़ायदा देखने को मिल सकता है। आप कोई दूसरी मेडिसिन पहले से चल रही है तो वो ले सकते हैं कि नहीं, तो बिल्कुल ले सकते हो, लेकिन कैल्शियम विटामिन डी थ्री वाली मेडिसिन नहीं लेनी है। बाकी कोई भी मेडिसिन आपकी चल रही है इधर पर बंद करने की उसको ज़रूरत नहीं है, या फिर अधिक जानकारी के लिए जो है आप डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों देखिए कुछ मैं आपको एडवाइस दूंगा, अगर आप ये Astium D three medicine लेते हो, टैबलेट लेते हो, जो कि आपको फॉलो करना है अगर आपको इसका अच्छा रिजल्ट चाहिए तो। जैसे कि alcohol, smoking, junk food, fast food, मीठा, ऑयली, बाहर का खाना पीना सब बंद करें, सब हेल्थ के लिए बेकार होता है। आपको हेल्दी डाइट लेना है, हेल्दी लाइफस्टाइल रखना है। और इसके अलावा देखिए आपका वज़न ज़्यादा है उसको कम करना है। वज़न बढ़ेगा तो आपको हड्डियों से जुड़ी प्रॉब्लम या जोड़ों से जुड़ी प्रॉब्लम पक्का होगी। तो वज़न को कम करिए, वज़न ज़्यादा है तो एक्सरसाइज वगैरह करते रहिए। एक दिन में दो बार दूध पी सकते हैं, सुबह की थोड़ा सा धूप ले सकते हैं। सुबह की धूप से क्या होता है कि नेचुरली विटामिन डी भी, नेचुरली विटामिन डी मिलता है। तो इस प्रकार से आप कर सकते हैं, एक्सरसाइज वगैरह करते रहें। तो दोस्तों इधर वीडियो खत्म होता है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, समझ भी आया होगा। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, और इस टाइप से वीडियो आपको देखना है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप देखते रहिए और बने रहिए आपके अपने चैनल में knowledge4indian.